जमानत मिलने के बाद भी अभी अर्विन केजरिवाल को जेल में ही रहना होगा क्योंकि पहले दिल्ली हाई कोट ने अर्विन केजरिवाल की जमानत पर इंटरिम स्टे लगाया था उस दिल्ली हाई कोट के आदेश के खिलाफ अर्विन केजरिवाल ने सुप्रिम कोट में जो कोट जो है फिलाल अभी मानने को त्यार नहीं हो रही है देखे हमने हाई कोट के उस आदेश को सुप्रिम कोट में चैलेंज किया जिस आदेश के तहट अर्विन केजरिवाल जी की रिहाई रोक दी गई थी फ्राइडे को ट्राइल कोट का औरर स्टे कर दिया गया था हाई कोट के द्वारा उसको हमने चैलेंज किया था आज सुप्रिम कोट में हमारी जो प्रमुख रूप से ये दलील थी कि ज이스 तरीके से एक व्यक्ती के सतंतरता को एक व्यक्ती के इडिपेंडेंस को एक बिक्ति के राइट्स को जिस तरीके से रोका गया एक आदेश होने के बाबजूद साधे दस बजे आदेश की कॉपी ट्राइल कोट की अभी अपलोड भी नहीं होई थी कोट में ये मेंशन किया गया कोट ने ओरल अबजर्वेशन में स्टे किया और मामले के सुनवाई करते करते फाइनली जो है जो आदेश पास किया उसमें ये कहा कि हम एंट्रिम स्टे पे रिजर्व करते हैं ये एक अनिज्वल प्रैक्टिस थी और यही आज जो है ओरल अबजर्वेशन में मानने सुप्रिम कोट ने हमारी दलिल सुनने के बाद ये अब्जर्व किया कि ये अनिज्वल है अन्प्रिसेडेंटेड है और ऐसा नहीं होता है बट चूकि हाई कोट एक कॉंस्टिशनल कोट है और हाई कोट में अगर प्रोसीडिंग्स चली है और मामला सुरक्षित रखा गया है तो सुप्रिम कोट ने ये कहा है कि जब तक फाइनल जज्जमेंट हाई कोट का नहीं आ जाता तब तक सुनवाई जो है सही तरीके से नहीं हो पाईगी इसलिए मामले को जो है वो परसो तक के लिए जो है जर्ण कर दिया गया है और अब सुनवाई परसो होगी और उमीद की जाती है कि हाई कोट जो है अपना आदेश वो या तो आज या फिर कल में वो सुना दिया जाएगा आर जी दर्शोत के लिए मैं समझना चाहरा हूं एक लोवर कोट के सैसले पर हाई कोट स्टै दो लगा ही सकता है तो फिर इस में बहुत है अब विपक्रिकों लेकिन आपको अगर पूरी प्रिकरिया देखें कि दो दिन के सुनवाई के बाद ट्रायल कोट ने बेल का आदे किया और कहा कि जो है order जो है upload कर दिया जाएगा अभी तक order ना तो upload किया गया किसी के पास था ना तो हमारे पास था ना तो ED के पास था बिना order के साधे 10 बजे court खुलते के साथ high court में इसको mention किया जाता है mentioning के दौरान ओरली जो है उस आदेश के execution को stay किया जाता है उसके बाद सुनवाई होती है सुनवाई जो है दो घंटे तीन घंटे चलती है और order जो है वो पास किया जाता है कि आज हम stay कर रहे हैं detail order हम बाद में पास करेंगे देखिए कि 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 अगर जो हमारा यह मानना था कि मानने हाई कोट एक detail और एक reason order पास करती और बताती कि किनकिन grounds पे जो है हम stay कर रहे हैं और यह आदेश उसी दिन पास होना चाहिए था इसको दो-तिन दिनों की जो जो महलत दी गई महलत में रखके इसको order प्रणाउंस करना माने सुप्रिम कोट ने भी agree किया है कि यह थोड़ा unusual है stay grant करना उनके power है वो कर सकते हैं और वो उसमें कोई दिक्कत नहीं है लेकिन अगर जब stay दे रहे हैं किसी व्यक्ति को जो है जेल से बाहर आने किसे रोक रहे हैं तो आपको reason order देना जरूरी था यह हमारा एक जो है यहाँ पर एक दलील यह भी थी तो कोट अभी चाहरा है कि पहले अब high court order दे दे फिर हम लोग सुनवाई करेंगे कोट ने यह कहा है सुप्रिम कोट ने यह कहा है कि चुकि मैं चरह चर्मा एंडिटी मेंडिया